हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल VMaths पर। तो कैसे हैं भाई आप लोग सारे? उम्मीद करता हूं आप लोग मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे, ठीक है। अब अपनी तैयारी अच्छे से, बहुत ही अच्छे से कर रहे होंगे, ठीक। तो ये आज फिर से एक छोटी सी मैं आपके लिए इन्फॉर्मेशन की वीडियो लेके आया हूँ। देखिए भाई, जैसे ही आपको ई बुक का पार्ट टू जिस दिन मैंने वीडियो बनाई थी, आपको एक इन्फॉर्मेशन दी गई थी कि टेस्ट सीरीज़ आने वाले वीक में मैं सैटरडे से पहले पूरी कोशिश करूँगा लेके आने के लिए। तो मैं उस चीज़ में देखिए बिल्कुल खरा उतरा हूँ भाई। टेस्ट सीरीज़ आपके लिए आज लॉन्च कर दी गई है। आपको अभी तक ऐप पे नोटिफिकेशन आ भी गया होगा, अगर नहीं आया है तो आपको आ जाएगा। वीडियो आपको मिल जाएगी एक बजे तक, नहीं तो साढ़े बारह एक बजे तक अपलोड हो जाएगी। अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं मॉर्निंग में। सबसे पहले आप सभी को भाई धनतेरस की बहुत सारी शुभकामनाएं, ठीक है, और हैप्पी दिवाली एडवांस में आप सभी को। और टेस्ट सीरीज़ के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए कि जो टेस्ट सीरीज़ लॉन्च करी है मैंने, उसमें कैसे कैसे चीज़ें रहेंगी, कैसे चीज़ें चलेंगी, क्या क्या होगा। तो सबसे पहले आपके क्वेश्चंस उठा लेता हूँ। आपके क्वेश्चंस क्या क्या हैं कि सर जो टेस्ट सीरीज़ लॉन्च आप करोगे या जो टेस्ट सीरीज़ आएगी, क्या वो हमारे एग्जाम के लिए सफिशिएंट है क्या? ठीक है, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन कि सर आप दस ही टेस्ट दे रहे हो, दस टेस्ट कुछ ज़्यादा कम नहीं हो जाएंगे क्या? दो क्वेश्चन, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन आप लोगों का कि अगर टेस्ट सीरीज ले लेते हैं तो क्या हम एक ही बार लगा पाएंगे या उसका सॉल्यूशन कैसे मिलेगा, कैसे कैसे चीज़ें को हमें अटेम्प्ट करना है, ये थर्ड क्वेश्चन भाई। तीनों क्वेश्चन आज की इस वीडियो में हम लोग अच्छे से डिस्कस कर लेंगे। पहले क्वेश्चन से उठाते हैं। पहला क्वेश्चन आपका यही है कि टेस्ट सीरीज जो है हमारे लिए क्या मतलब मोर देन इनफ होगी या सफिशिएंट होगी या नहीं होगी, ठीक। तो देखिए आपको एक चीज़ बता देता हूँ मैं, जो आपके टेस्ट आएंगे ना भाई, मैं बिल्कुल एक एक चीज़ बिल्कुल आपको बिल्कुल शुरू से बताऊंगा, ठीक है। मैं कोई चीज़ छुपा के नहीं करना चाहता, मैं कोई इस चीज़ इस तरीके से नहीं करूँगा भाई कि आपको कभी भी किसी भी मोमेंट पे ये चीज़ रियलाइज हो जाए नहीं हमारे साथ तो विकास सर ने चीटिंग कर ली है, वो चीज़ भाई मेरे साथ है ही नहीं, ठीक है। एक एक चीज़ बिल्कुल क्लियर बताऊंगा। आपका मन करेगा तो आप ले लेना, नहीं मन करे मत लेना। आपको बहुत सारे लोग ऐसे मिलेंगे जो क्रिटिसाइज भी कर रहे होते हैं मुझको, ठीक है, वो आप जानते हो वो कौन लोग हैं जो क्रिटिसाइज कर रहे हैं। अगर मैं इस मोमेंट पे इतनी सारी चीज़ें सारी चीज़ें फ्री में दे रहा हूँ ना, जैसे मैंने सारा कंप्लीट, अभी सिर्फ तीन चैप्टर बचे हुए हैं, कंप्लीट एक एक चीज़ पूरी पढ़ाई है भाई, मल्टीपल बुक से कवर किया आपका, चाहे वो बुक आपके लिए आर डी शर्मा क्यों ना हो, चाहे वो एन सी ई आर टी के एग्जाम्पलर क्यों ना हो, चाहे वो आपकी आर एस अग्रवाल क्यों ना हो, ठीक है, आपके चाहे एन टी एस सी के क्वेश्चंस क्यों ना हो, मैंने हर एक तरीके से जहाँ जहाँ आपका C B S E involve रहता है, मैंने हर एक पर्टिकुलर पॉइंट से एक जगह से सारी चीज़ें उठा के आपको एक जगह ला के रख दी है और वो आपको ये बुक की फॉर्मेट में दे दिया है। हालांकि देखिए, जब भी आपको, मेरा एक ही मानना है, आपको क्रिटिसाइज कौन करता है, जब भी देखिए दो लोग होते हैं जब आपको क्रिटिसाइज करेंगे, पहले लोग कौन से होते हैं जो आपको क्रिटिसाइज करते हैं? आपके खुद के फैमिली वाले होंगे जो समझते हैं कि नहीं आप और अच्छा कर सकते हो और आप और अच्छा नहीं कर रहे हो, पहले तो वो लोग हो गए, ठीक है। सेकंड जो क्रिटिसाइज करते हैं ना, अगर आपको क्रिटिसिज्म फेस करना पड़े या आपको लगे कि लोग आपके बारे में कुछ भी मतलब बुरा बोल रहे हैं, कुछ भी बोल रहे हैं, तो एक चीज़ समझ जाओ मेरे भाई, सही रास्ते पर चल रहे हो, उनसे सहा नहीं जा रहा है कि हाँ राइट डायरेक्शन कैसे ले ली इस बंदे ने, ठीक है। आप भी समझ सकते, आपको हालाँकि देखिए आपके दिन भर में ना सौ डेढ़ सौ कमेंट आते हैं मेरे पास, मैं मतलब मुश्किल से इक्का दुक्का कमेंट ऐसा कोई नेगेटिव निकल के आता होगा जिससे मुझे देखिए कोई फर्क नहीं पड़ता भाई। जो 148 मेरे पास पॉजिटिव कमेंट्स आ रहे हैं ना, मैं उनके लिए मेहनत कर रहा हूँ यहाँ पे, किसी और के लिए नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। अगर आप लोग, आप भी जानते हो कि वो नेगेटिव अगर आ भी रहे होंगे ना कमेंट्स, तो कहाँ से आ रहे हैं, ठीक है, किसको दर्द हो रहा है कि हाँ नेगेटिव कमेंट्स चलो करा देते हैं इनके चैनल पे, ठीक। तो अभी आ जाते हैं टेस्ट सीरीज के ऊपर। तो टेस्ट सीरीज का आपको देखिए मैं पहले भी बता चुका हूँ, टोटल 10 टेस्ट आपके लिए रखने वाला हूँ मैं यहाँ पे। 4 टेस्ट आपके प्रीवियस ईयर रहेंगे, जिसमें आपके 2 पेपर तो आपके केवीएस के होंगे जो केंद्रीय विद्यालय के अभी हाल ही में हुए थे, सीबीएसई ने ही पेपर कंडक्ट कराया था भाई, सेम एज इट इज वही पैटर्न पे आपका नवोदय वाला भी एग्जाम हुआ था। 2 आपके नवोदय के हुए थे, एक नॉर्थ ईस्टर्न रीजन का हुआ था, एक डायरेक्ट रिक्रूटमेंट वाला हुआ था। सेम ऐसे ही केंद्रीय विद्यालय में एक आपका डिपार्टमेंटल एग्जाम हुआ था, एक आपका डायरेक्ट रिक्रूटमेंट हुआ था। तो मैं चाहता हूं कि ये 4 पेपर तो आप बहुत अच्छे से मतलब एज अ मॉक करो। आप इन चारों पेपर को आप क्या करते हो ना, आपने क्या करा, पेपर ले आए, सॉल्यूशन देखा, हो गया मामला। आपको लगता है कि चीज़ें हमारे माइंड में चली गई हैं, लेकिन चीज़ें नहीं जाती हैं जब तक आप चीज़ों को टेस्ट के रूप में करते हुए अपने आप को एनालिसिस नहीं कर लेते ना कि ऐसा क्या है। एक जो लिमिटेड टाइम पीरियड होता है ना, जैसे 100 क्वेश्चन है, मान लो मैंने बोल दिया 100 क्वेश्चन है पहले टेस्ट में, अब आपके लिए मैंने वहां पे 100 मिनट प्रोवाइड करी है, ठीक। आप प्रीवियस ईयर उठा लोगे, आप किसी भी किताब को उठा लोगे, लेकिन अगर 4 घंटे में उसको सोल्व कर रहे हो, 3 घंटे में सोल्व कर रहे हो, क्या मतलब है भाई, सिलेक्शन की तरफ नहीं बढ़ोगे, ठीक है। तो इस वजह से टेस्ट जो होता है ना, आपकी प्रिपरेशन का कम से कम 40 से 50% जो है कवर कराता है भाई। आपको 50% आपकी प्रिपरेशन है, जितना आपने बुक्स में से देख लिया, नोट्स पढ़ लिए, किसी टीचर से पढ़ लिया, 50% रोल जो प्ले करता है ना भाई, वो आपका मॉक टेस्ट करता है, क्योंकि वहां पे आप अपने आप को मतलब एनालाइज कर पाते हो कि कहाँ तो मैं गलतियां कर रहा हूँ। एक लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम में अगर मेरे को पेपर देना पड़ जाए तो मैं कौन से क्वेश्चंस को स्किप नहीं कर पा रहा हूँ, या किस क्वेश्चन में मेरी ईगो हर्ट हो जाती है कि नहीं ये तो मुझसे होना चाहिए, और वो वहां पे 5-7 मिनट खा जाता है, आपके आगे वाले क्वेश्चंस का समय खराब हो जाता है, ठीक है। इसलिए टेस्ट आपको देना बहुत जरूरी है। तो मैंने क्या सोचा कि आपको 10 मॉक टेस्ट ना दे, मतलब 10 ऐसे खुद से बना के या कहीं से भी उठा के 10 चीजें ना देते हुए, पहले 4 चीजें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की जरूर हो, ताकि आपको हर एक कंसेप्ट से आप रूबरू हो जाओ, आपको पता लगे कि हाँ अगर एक्चुअली उस एग्जाम में हम बैठे होते तो हमारे पास क्या सिनेरियो होता। या फिर अगर आप बैठे भी होगे, देखिए आप में से बहुत सारे लोग होंगे जिन्होंने नवोदय भी दिया होगा, केवीएस भी दिया होगा, किसी कारण से आप नहीं कर पाए होगे या अचीव नहीं कर पाए होगे, या फिर आप मेरिट में रह जाओगे, या फिर आप अभी इंटरव्यू का अपना रिजल्ट का वेट कर रहे होगे। तो बहुत सारी चीज़ें होती है देखिए एक स्टूडेंट के साथ। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप उनको एक बार अच्छे से लगाओगे ना, आपको पता लगेगा। एक तो आपने जब उस टाइम पे वो पेपर दिया होगा, एक आपने EMRS Special Series ये फॉलो जिसने पूरी करी है, एक अब आप अब उस चीज़ को पेपर को दोगे ना, आपको ज़मीन आसमान का अंतर देखने को मिलेगा भाई कि हर एक क्वेश्चन आपको समझ आ रहा होगा, हर क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा कि देखिए एग्जैक्ट यूँ का यूँ उठा हुआ है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आपको दिखेंगी। तो अभी देखिए आपको बताता हूँ मैं, तो अभी फ़िलहाल आज इस मोमेंट पे हमारा मैंने अभी एक ही टेस्ट अपलोड किया है। लास्ट जो वीडियो बनाई थी ई बुक की, मैंने वहाँ पे भी डिस्कस किया था कि टेस्ट का पैटर्न कैसे रहने वाला है, वो सुन लो एक बार कि टेस्ट का कैसे पैटर्न रहेगा। टोटल दस क्वेश्चंस आएँगे, ठीक है। बाद में देखिए व्हाट्सएप पे एक एक बच्चे को मैं रिप्लाई नहीं कर पाऊंगा, मैं फ्रैंकली कह रहा हूँ कि अब मैसेजेस थोड़े ज़्यादा बढ़ जाते हैं, टाइम लग जाता है रिप्लाई देने में। तो जितने डाउट्स आपके पॉसिबल हो सकते हैं ना, हर एक डाउट यहाँ कवर कर रहा हूँ। तो टेस्ट के अंदर क्या-क्या चीज़ें होंगी, टोटल दस टेस्ट होंगे। शुरू के चार टेस्ट प्रीवियस ईयर होंगे, जिसमें से दो केंद्रीय विद्यालय के होंगे, दो नवोदय के होंगे, ठीक है। चार तो ये होंगे आपके, बाकी के छह टेस्ट जो होंगे, मैं बिल्कुल फ्रैंकली क्लियर बता देता हूँ भाई, ऐसा नहीं होता कि मैं आपके लिए एक एक क्वेश्चन डिजाइन कर रहा हूँ बैठ के या एक एक वैल्यूज आपकी उठा रहा हूँ भाई, ठीक है। वो वैल्यूज देखिए, क्वेश्चंस का फॉर्मेट जो है वो मेरे माइंड में है कि हाँ ऐसा होना चाहिए, और जो क्वेश्चंस की वैल्यूज होगी ना, मैं फिर कह रहा हूँ भाई, आप बाद में मुझे बोलो तो उससे पहले एडवांस में मैं बता देता हूँ, मेरे को यहाँ कोई पैसा कमाने की लालसा नहीं है, मैं पहले ही बता देता हूँ। जो बाकी के छह टेस्ट होंगे ना आपके, जो भी आपकी मार्केट में किताबें घूम रही होंगी ना भाई, उनमें से कहीं ना कहीं आपको रिलेटेड मिलेंगे, क्योंकि मैं बस ये देखूंगा कि मार्केट में आप भी देख सकते हो आज के टाइम पे ना खूब सारी किताबें हैं जो घूम रही हैं, आपको ऑथेंटिक या फिर एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट कहीं नहीं मिल रहा, एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें कहीं मिल ही नहीं रही। इस वजह से वो ई बुक बनाने का भी मैंने सोचा था कि चलो एक सिंगल प्लेटफॉर्म पे आपको सारी चीज़ें मिले जो आपको एग्जाम ओरिएंटेड मिलेंगी। या फिर आप, और एक चीज़ और देखी मैंने, इतनी पतली पतली सी किताबें ना तीन सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ ऐसे रुपए की बिक रही हैं यार, ठीक। तो उस वजह से तो ई बुक निकाली मैंने कि आपको एक सिंगल प्लेटफॉर्म पे सारी चीज़ें कवर मिल जाए एक ही किताब के अंदर। सेम ऐसा ही टेस्ट सीरीज के साथ मैं करने वाला हूं कि चार मॉक तो आपके हो जाएंगे, बाकी के जो छह मॉक्स होंगे वो आपको प्रॉपर एग्जाम ओरिएंटेड मिले। अब भाई वो आपको अगर उनमें से क्वेश्चंस आपको दिखेंगे बाद में, ये मैसेजेस मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ कि आएंगे, कि सर आपने तो वहाँ वाली बुक से ये क्वेश्चन उठा के डाल दिए। मैं फिर कह रहा हूँ भाई, जो मुझे अच्छे क्वेश्चंस लगेंगे जिस किताब के अंदर से, उसमें से मैं वो मॉक के रूप में डालूँगा। तो आपको अगर ये लगता है कि नहीं नहीं हम तो बुक ही परचेज करेंगे, कोई सी भी करें, अब ये मैं बता रहा हूँ कोई सिंगल बुक के आपको नहीं मिलेंगे, ये भी मैं बता देता हूँ आपको। जो मेरे माइंड में जो पैटर्न है ना, वो पैटर्न मैं आपको जरूर दूँगा कि एग्जाम इस वे में होना चाहिए। अब वैल्यूज अगर क्लैश कर जाएँ तो भाई उसके लिए मैं पहले ही माफ़ी चाहता हूँ। तो अगर आपको लगता है कि हाँ नहीं हमें फेयर नहीं होगा, कुछ भी चीज़ें नहीं होंगी, तो आप बेशक मत लेना भाई, आप नहीं लेना, मैं बस यही एडवाइस करूँगा, आप मत लेना अगर आपको ऐसी चीज़ें लग रही हैं तो। प्लस अब टेस्ट लगाने कैसे हैं या टेस्ट का फॉर्मेट कैसे चलने वाला है, सर कैसे हम टेस्ट से अपनी तैयारी को बहुत ही अच्छे से एनालाइज कर पाएँगे, उन चीज़ों के बारे में सुन लो भाई एक बार। उन चीज़ों का जवाब सिर्फ इतना सा है, पहले वाली वीडियो में बता चुका हूँ ई बुक वाली में, फिर बताने जा रहा हूँ। एक टेस्ट अभी आपका अपलोड हुआ है, एक दूसरा टेस्ट आपका शाम तक अपलोड हो जाएगा, दो टेस्ट आपके अपलोड हो जाएँगे इसके अंदर, ठीक है। अब रहेगा कैसे, जैसे मान लो आज ये हमारी लॉन्च हुई है, अब आज के बाद आज शाम तक एक टेस्ट और आ जाएगा, ठीक है। फिर ग्यारह बारह तारीख की दिवाली रहेगी हमारी, थर्टींथ तारीख तक, तेरह तारीख तक का मैं आपको समय दूँगा, तेरह तारीख तक का आपको समय दूँगा। उसके बाद आपका जो मॉक टेस्ट होगा ना, उसका मैं सॉल्यूशन कराऊँगा भाई, ठीक है। या फिर एक काम ऐसा करेंगे कि जो भी टेस्ट हमारे हैं, तेरह तारीख तक का आपके पास समय है दो मॉक लगाने का, कल ग्यारह है परसों बारह है, तेरह को भी ले लो आप, तेरह तारीख तक का आपके पास समय है। मैं आपके पास ना पूरा एक पेज पे लिख के कि किस दिन कौन सा टेस्ट अपलोड होगा वो भी उसके साथ डाल दूँगा, ताकि आपको आसानी रहेगी। तो तेरह तारीख तक का आपके पास समय होगा, चौदह तारीख को थर्ड मॉक आ जाएगा, फिर दो दिन का आपके पास समय होगा भाई, दो दिन का आपके पास समय होगा। तेरह के बाद फिर चौदह पंद्रह का आपका समय है, या फिर तेरह और चौदह को आपको समय मिलेगा। अर्ली मॉर्निंग डाल दिया करूँगा उसको, या फिर लेट नाइट डाल दिया करूँगा। दो दिन आपको मिलेंगे, आप अच्छे से लगा लो, एनालाइज कर लो उस चीज़ को, खुद की प्रैक्टिस कर लो। फिर पंद्रह को अगला आएगा, फिर सत्रह को आएगा, फिर उन्नीस को आएगा, ऐसे एक दो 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 दिन के गैप पे चलेंगे। और बीस तारीख तक, बीस नवंबर तक पूरी उम्मीद है मुझे कि आपका सिलेबस मैं कंप्लीट करा चुका हूँ। बीस नवंबर के बाद भाई जिस दिन सिलेबस कंप्लीट, अब बीस का वो इक्कीस हो सकता है या बीस का उन्नीस हो सकता है, ठीक है। जिस दिन आपका सिलेबस कंप्लीट हुआ उसके जस्ट नेक्स्ट दिन से ही, उसके जस्ट नेक्स्ट दिन से मॉक टेस्ट नंबर वन से कंप्लीट सॉल्यूशन आपको बताऊँगा कि एक एग्जाम ओरिएंटेड वे में आपको कैसे सॉल्यूशन की तरफ बढ़ना चाहिए था, वो चीजें आपको क्लियर करके सिखाऊँगा। अब कमेंट करके मुझे ये बता देना कि जो एग्जाम वाला सॉल्यूशन मैं आपको कराऊँगा मॉक टेस्ट वाला, आपको समझाते हुए कराऊं या एज अ अपने आप को एज अ स्टूडेंट मानते हुए मैं उसको सौ मिनट के अंदर कैसे सोल्व करता हूं, मैं वो चीजें आपको दिखाऊं, वो मेरे को आपको बतानी पड़ेंगी, ठीक है। तो रहेगा कैसे पैटर्न, एक ही टेस्ट मिलेगा। किसी को अगर ये लगे कि सर आप कोर्स का तो पैसा आपने ले लिया, मतलब कि आपने टेस्ट सीरीज का पैसा ले लिया, एक ही टेस्ट है, आप इसके बाद दस टेस्ट तक नहीं पहुँचे तो हमारा तो लॉस हो जाएगा। उसके लिए मैं फिर वही कहूँगा भाई, अगर मेरे ऊपर मैं जो नया जुड़ रहा है ना, जिसको इस टाइप के डाउट्स हैं कि हाँ ये इंसान हमारे पैसे खा सकता है, उसके लिए मैं यहाँ नहीं बैठा हूँ भाई। उसके लिए ये प्लेटफॉर्म VMaths बना ही नहीं है।
ये प्लेटफॉर्म बना है जो थोड़ा सा लंबे टाइम तक जुड़ गया, जिसने अभी तक जुड़ के देखा है ना इतने महीनों में कि वाकई में सर हमारे बेनिफिट, बेनिफिट के लिए कुछ ना कुछ चीज़ें कर रहे हैं। मेरे को, मेरी एक्सपेक्टेशंस बस उन्हीं से हैं कि फाइनल जो सेलेक्ट होंगे ना यही लोग होने वाले हैं जो मुझसे मतलब जुड़ के जिसने मेरे पे भरोसा किया है ना और जो वाकई में पढ़ रहे हैं। आपको किसी दिन टाइम लगेगा ना, मैं आपको दिखाऊंगा, मैसेजेस दिखाऊंगा। आप लोगों में से जो मैसेजेस आते हैं ना, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे यार जो बहुत जेन्युइनली पढ़ रहे हैं, जिनके डाउट्स आते रहते हैं मेरे पास, ठीक है। वो चीज़ें दिखाऊंगा आपको, अभी नहीं दिखाऊंगा, एक बार सिलेबस कंप्लीट करा लूँ फिर आपको दिखाऊंगा वो चीज़ें, तब आपको रियलाइज भी होंगी, ठीक। तो मैं, मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप में से चाहे कोई एक बंदा टेस्ट को खरीदे, चाहे आप में से पाँच बंदे खरीदे या पचास बंदे खरीदे, मेरे को कोई उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा भाई, ठीक है। जो कॉस्ट उधर जानी है वो तो चाहे आपकी तरफ से नहीं जाएगी तो मेरी तरफ से जाएगी, क्योंकि इस वैकेंसी का मैंने आपसे प्रॉमिस किया हुआ है, ठीक है। दूसरी चीज़ बता देता हूँ आपको, मुझे इस चीज़ का अभी ये पता है, पक्का पता है कि आप में से काफ़ी लोग हैं जिन्होंने मेरे पे अभी तक ट्रस्ट दिखाया है, ठीक। तो उन्हीं लोगों के लिए फिर से मैं एक कूपन कोड लेके आ रहा हूँ। आपको ई बुक के टाइम पे भी दिखा होगा कि एक कूपन कोड आया था। हालांकि वहाँ पे एक थोड़ी सी गलती क्या हो गई ना, वहाँ पे एक छोटी सी गलती ये हो गई, वहाँ आप में से काफ़ी लोगों ने बाद में मेरे पास मैसेजेस भी आए, फिर उसके बाद कूपन प्रोवाइड नहीं किया गया आगे से। अब मैं कोशिश करूँगा दिवाली पे एक कूपन और उसके लिए लेके आ जाऊँ, ठीक है, दोबारा थर्टी परसेंट के लिए। बाकी उसमें देखिए दिक्कत क्या हुई, आप लोगों को, काफ़ी लोगों को ये लगा होगा कि हाँ सौ लोग पूरे हो गए होंगे। उसमें दिक्कत ये हो गई, जो कूपन वहाँ से जनरेट किया ना उन्होंने, तो हर स्टूडेंट जैसे ही कूपन लगा के आगे प्रोसीड करेगा पेमेंट के लिए। अब वो कूपन लगा के प्रोसीड तो कर गया, अब वहाँ जाके उसने पेमेंट अगर नहीं करी तो बैक आ गया या ऐप हटा दी उसने, जो भी काम किया, तो वो कूपन तो एक काउंट हो गया भाई वहाँ पे। तो वो सौ जो हैं, इसलिए आपको एक या डेढ़ दिन बाद ही आपको ऐसा लगा कि आपके मैसेजेस भी आए कि सर कूपन एक्सपायर हो गया। मैंने बाद में पहुंचा, मैं उनके पास, मैंने पूरा ऐप ऐप खोल के देखा तो कूपन भाई जो यूज्ड है, एक्चुअली यूज्ड थे ना, वो उतने थे ही नहीं, उससे तो आधे से ज़्यादा तो जो हैं एक्सपायर कर दिए गए हैं आपके द्वारा ही। तो मेरी आपसे देखिए एक ही विनती ये है कि आपको अगर परचेज नहीं करना ना तो कूपन लगा के चेक मत करो। मैं आज आपको यहाँ पे लाइव दिखा दूंगा भाई कूपन लगा के, यहाँ वाकई में पैसा कम हो जा रहा है और कितना होके मिल रहा है, वो सारी चीज़ मैं आपको लाइव दिखा दूंगा इधर। तो आपसे मेरी एक विनती है, जिसको कोर्स नहीं परचेज करना वो यार जो डिजर्विंग है या जो लेना चाहता है ना, जो वॉलंटियर कर रहा है उस चीज़ के लिए, जिसको वो चीज़ कम में चाहिए, आपको पास देखिए, मैं मतलब ऐसा मानता हूँ कि जो मतलब बैठा हुआ ना दूर गांव में बंदा, उसके लिए मैं कूपन्स प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो आपके लिए वो कोई एक सौ उन्नीस या फिर डेढ़ सौ रुपये कोई ज़्यादा मैटर नहीं करते, लेकिन जो गाँव में बच्चा रह रहा है ना उसके लिए करते हैं, उसके लिए वो कूपन है। तो मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, वो कूपन मत खराब करिए भाई, ठीक है। वो आपको मैं आज लाइव दिखा भी दूंगा इधर कि कैसे कैसे चीज़ें होंगी, कैसे कूपन अप्लाई होगा।
ठीक है। तो आपको लगे, आपको ट्रस्ट बने कि हाँ हर दूसरे दिन या हर तीसरे दिन एक टेस्ट हमारा अपलोड होगा। जैसे कि आपको ई बुक में भी अब दिख रही होंगी भाई, जैसे जैसे यूट्यूब पे सेशन आता है तुरंत वहां पे अपलोड कर दिए जाते हैं चीज़ें, ठीक है। तो आप ले सकते हो। अब टेस्ट सीरीज सर लेनी कैसे है ये भी बता दो। देखो एक चीज़ क्लियर कर दी मैंने, टेस्ट आपको अटेम्प्ट कैसे करने हैं। आपको हर टेस्ट के बाद दो दिन का मैं समय दूंगा। एक साथ मैं दस डाल सकता हूं भाई, मैं आज ना लॉन्च करते हुए बीस तारीख को लॉन्च कर देता, एक साथ मैं दस टेस्ट डाल देता, लेकिन उसका एक नेगेटिव इंपैक्ट क्या होता, आप में से नाइन्टी परसेंट कैंडिडेट ऐसे होते जो दो या तीन मॉक तक तो लगाते, फिर वो आप हार जाते कि अरे इकट्ठे दस दिख रहे हैं कौन लगाएगा। तो इसका ही अल्टरनेटिव मैं ये लेके आया हूं कि आपको एक रूटीन की फॉर्मेशन में मिले, आपका मैसेज पॉपअप हो कि हाँ मैं मतलब एक तरीके से आपको भेज रहा हूं कि लगाओ भाई। आपका ऐसा हो ना कि आपके ऊपर एक आपका बड़ा भाई बैठा हुआ है जो आपको हर दूसरे दिन एक चीज भेज के कह रहा है लगाओ इस चीज को, तब आपके माइंड खुला रहेगा और आपका माइंड एक्टिवेट भी रहेगा, आपके अंदर एक डिटर्मिनेशन भी आएगी कि हाँ मुझे लगाना है। मान लो आपने दूसरा नहीं लगाया, दूसरे दिन बाद मैंने तीसरा भेज दिया, लगाओ भाई इसको, ठीक है, आपने तीसरा भी नहीं लगाया, फिर दूसरे दिन, दो दिन बाद मैंने चौथा भेज दिया, तब आपको अंदर से मतलब अपने आप से आवाज आएगी या गिल्ट वाली फीलिंग आएगी, यार मैंने पैसा भी दिया है और देखो सर मेरे को हर दूसरे दिन मॉक भेज रहे हैं, मैं लगा नहीं पा रहा हूँ या मैं लगा नहीं पा रही हूँ। तो इस वजह से मैंने आपको ताकि रूटीन की फॉर्मेशन में चीजें मिले, ऐसा नहीं है भाई पैसा खाने की वजह से कि एक मॉक दे दो और भग जाओ यहाँ से, वो चीजें नहीं है, ठीक है, वो नहीं आता है विकास को कभी भी। तो आगे वाली चीज, अब आप अटेम्प्ट करना जानते हो कैसे करना है, दो दो दिन का आपको समय मिलेगा, आप आराम से कर लेना। दूसरी चीज बता देता हूँ, आप टेस्ट को ना एक PDF की फॉर्मेट में एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। आपको जैसे आपका पेपर ऑफलाइन होगा, ठीक है, ऑनलाइन की आपने प्रैक्टिस कर ली, आप उसको PDF फॉर्मेट में एक्सपोर्ट भी कर सकते हो भाई। तीसरी चीज बेनिफिट जो होगा। चौथा, टेस्ट सीरीज, मेरी ही टेस्ट सीरीज का क्या बेनिफिट होगा। देखिए आप पहली बेनिफिट, पहला बेनिफिट तो ये हो गया, मल्टीपल नंबर ऑफ टाइम्स आप अटेम्प्ट कर सकते हो। आपको लग रहा है कि नहीं इस बार अटेम्प्ट करके मैं ज़्यादा अच्छा कर सकता हूँ, आप अटेम्प्ट कर सकते हो। प्रॉपर आपको एनालिसिस मिलेगा कि आपकी क्या रैंकिंग आएगी, कैसे क्या मामला होगा। एक चीज़ जो मैंने अलग से कराई है इसके अंदर, वो मैं पहले क्लियर कर दूं। एक चीज़ जो अलग से कराई है, आप में से काफ़ी लोग होते हैं, देखिए जब मैं भी एज अ स्टूडेंट वाले फेज में था, एक मिनट के लिए मैं ना बैटरी डाउन हो गई, लगा लेता हूँ एक बार। हाँ तो देखिए मैं आपको बता रहा था, बैटरी थोड़ी सी कम हो गई थी लैपटॉप की, चार्जिंग के लिए लगाया। मैं आपको यही बता रहा था कि जब मैं भी एक स्टूडेंट फेज में था ना, मैं मॉक टेस्ट लगाता था कभी भी, तो मेरे साथ भी एक चीज़ समस्या होती थी। और मैं उम्मीद करता हूँ कि मतलब ऐसा एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, उम्मीद तो क्या है कि मैं मतलब सोच रहा हूँ कि आपके साथ भी ये चीज़ें होती होंगी कि जब कोई भी मॉक लगाया, मान लो मैंने अब मल्टीपल नंबर ऑफ टाइम्स में अटेम्प्ट करना चाहता हूँ, मैंने उसको मान लो री अटेम्प्ट किया कि इस बार तो मैं अच्छे से लेके आऊँगा, तो जैसे ही क्वेश्चन पे कम पड़ता था, मैं ऑप्शन मेरे को याद हो चुका होता था कि हाँ ये वाला ऑप्शन आएगा, इसमें बी आएगा, इसमें सी आएगा, क्वेश्चंस याद हो जाते थे फॉर्मेट के अंदर, ठीक है। तो उसी चीज़ की समस्या को सोल्व करते हुए मैंने एक चीज़ करी है यहाँ पे अपने मॉक टेस्ट में कि आप जितनी बार चीज़ों को खोलेंगे आपको रीशफल्ड मिलेंगे भाई क्वेश्चंस। ना तो एक ही सीरीज में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, ना आपको एक ही सीरीज में ऑप्शंस मिलेंगे। हो सकता है एक पर्टिकुलर क्वेश्चन में जो ए पे ऑप्शन था आपने दोबारा अटेम्प्ट के लिए खोला तो वो ए से हटके डी पे पहुंच चुका होगा, तो आप याद नहीं कर पाओगे भाई, आपकी मजबूरी होगी उस क्वेश्चन को समझना, ठीक है। ये एक मैंने प्लस पॉइंट यहाँ पे किया है जो आप लोगों को अभी लग सकता है कि अरे सर क्या बेकार का फीचर डलवा दिया आपने, लेकिन ये फीचर बहुत कामयाब आएगा भाई, बहुत मतलब आपको हेल्पफुल होगा, आपको लगेगा कि वाकई में अब मुझे आंसर याद नहीं करना, अब मुझे कंसेप्ट पकड़ना है। और आज देखिए 10 तारीख है, 10 नवंबर, आपका कंप्लीट एक महीने से ऊपर का समय है आपके पास, सवा महीना के आसपास है। तो आपको आज ही मैंने इसलिए देना, पहले मैं 20 तारीख सोच रहा था कि 20 तारीख को प्रोवाइड करा दूं ताकि एक ही साथ 3 या 4 डाल दूंगा, लेकिन फिर मेरे को लगा कि नहीं, इनको डेली टास्क की तरीके से देना पड़ेगा, इस वजह से मैंने आज से ही चीज़ें शुरू कर दी। और ऊपर से भाई देखिए जो त्यौहार आ रहा है अपना दीपावली वाला, तो उसमें एक कूपन भी जनरेट करवा दिया उसके लिए मैंने, ठीक है, ताकि कि खुशियां बांटने का त्यौहार है ये। ओके, तो आपको आज प्रोवाइड कराने का यही मेरा मकसद था कि आपको जल्दी से टाइम मिले, आपको एक लंबा टाइम मिले प्रैक्टिस करने का, आपको एक आईना दिखे कि देखो यहाँ स्टैंड करते हो आप, ठीक है। तो वो टेस्ट सीरीज लेनी कैसे है वो चीज़ें और देख लो भाई। आपको यहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना आपको लिंक मिल जाएगा, एप्लीकेशन का भी मिलेगा, VMaths नाम से हमारी एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पे, आप वहां जाके भी देख सकते हो। अदरवाइज एक डायरेक्ट मैं लिंक भी डाल दूंगा आपके लिए। जैसे ही आप उस लिंक को देखो ओपन करोगे ना, आपके सामने देखो ऐसा कुछ खुल के आएगा, आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। आपके सामने एक पेज ओपन होगा जिसपे देखो आपको साफ-साफ दिखेगा EMRS TGT MATHS TEST SERIES 2023। Okay, इसके बाद यहाँ देखिए आपको ये यहाँ भी लिखा हुआ है, यहाँ है, और फिर देखिए आपके पास एक कूपन जनरेटेड है ऑलरेडी। अब इस कूपन की भी बता देता हूँ मैं, पहले आप ओवरव्यू देख लीजिए कोर्स का। मैं आपको बस यही एडवाइस करूंगा, आप जाके पहले ना यहाँ से अबाउट द कोर्स जरूर पढ़ लेना भाई, क्या क्या प्लस चीज़ें हैं, क्या क्या नहीं है इसके अंदर, वो आपको एक एक चीज़ मैंने लिख दी है कि आप अगर इस फॉर्मेट को ले रहे हो, इस टेस्ट को ले रहे हो, आपका क्या क्या बेनिफिट हो सकता है, वो मैंने प्रॉपर इसके बारे में डिस्क्रिप्शन डाल दिया है, ठीक है। कंटेंट इसमें क्या मिलेगा आप देख पाओगे, ठीक है। कंटेंट आपका अभी आपको सिर्फ टेस्ट नंबर 1 दिखा रहा होगा, आपके देखिए सामने मैं दिखा रहा हूँ, ये देखिए आपके सामने है, कोई चीज छुपाएंगे नहीं आपसे भाई। एक एक मेरे साथ आप क्यों जुड़े हो, हर एक चीज की ट्रांसपेरेंसी है आपके साथ मेरी, ठीक है। मैं आपके साथ टीचर कम और एक भाई की तरह ज्यादा आता हूँ, हर एक चीज में ट्रांसपेरेंसी रखता हूँ आपको, इस वजह से आप मुझसे जुड़े हो, ठीक है। तो हमेशा रखी जाएगी भाई वो चीज, कभी नहीं छुपाई जाएगी। मैं आपको क्लियर बता दूं, देखो कंटेंट में आपको आज के टाइम पे सिर्फ एक ही टेस्ट मिलेगा, मॉक टेस्ट नंबर 1, ठीक है। इसको आप ओपन नहीं कर सकते क्योंकि आपको परचेज करना पड़ेगा पहले। अब उसके बाद अब आपका देखिए कोर्स जो था वो टोटल आपका 499 में कोर्स पड़ रहा था, कोर्स आपका पड़ा था 499 में। अब उस 499 में डेढ़ सौ रुपये का मैंने आपको ऑफ दिलवाया है अपनी तरफ से, डेढ़ सौ रुपये का ऑफ था तो आपको पड़ेगा वो 349 में। और उसके लिए आज हालांकि धनतेरस है तो इसी चीज़ की वजह से मैंने इसके उपलक्ष्य में ही धनतेरस 40 के नाम से 40% का आपको कूपन जनरेट करा दिया है। इस 349 पे भी आपको 40% एडिशनल ऑफ मिलेगा, ठीक है। आप मान लो इस कूपन को अगर अप्लाई कर देते हो, जैसे ही मान लो आपने अप्लाई किया, देखिए कूपन कोड अप्लाइड, मैं सारी चीज़ें दिखा देता हूँ, लेकिन एक चीज़ मेरी आपसे फिर रिक्वेस्ट है कि जिसको नहीं परचेज करना भाई वो यहाँ पे इस कूपन को अप्लाई मत करना, अदरवाइज जिसको बाद में परचेज करना है ना उनके लिए दिक्कत हो जाती है, कूपन एक्सपायर हो जाता है, ठीक है। तो आप जाएंगे यहाँ पे, जैसे ही कूपन कोड अप्लाइड करेंगे तो डन कर दिया आपने। अब देखिए आपको पूरा टेस्ट जो होगा टैक्सीज लगा के सारी चीज़ें मिला के आपको दो सौ पंद्रह रुपये में पड़ गया। चार सौ निन्यानवे रुपये की मॉक टेस्ट सीरीज जो है आपको दो सौ पंद्रह रुपये की आप पड़ जाएगी। आप इसको जाएंगे, मान लो देखो रिमूव करके भी दिखाता हूँ आपको, आपने लगाया, अब देखो कूपन रिमूव हो गया सक्सेसफुली। हालांकि मैंने अभी तक गेट this course नहीं किया था तो अभी ये एक्सपायर नहीं हुआ है, ओके। तो 358 आपको दिखा रहा था, 30% मैंने ऑफ कर रखा है इसके अंदर ऑलरेडी, डेढ़ सौ रुपये जो मैंने बताया आपको ऑफ किया था। एडिशनल तीस और तीस कह रहा हूँ सॉरी, एडिशनल 40 और मैंने देखो आपको दिलवा दिया। कूपन अप्लाई करोगे, डन करोगे, यहाँ आ जाएगा 215। अब आपको मात्र दो सौ पंद्रह रुपये देने होंगे, आप मॉक टेस्ट आपको मिल जाएगा। आप यहाँ से करोगे देखो गेट this course, यहाँ मान लो आपने अपना नेम डाल दिया, मैं डाल देता हूँ, जैसे मैंने डाल दिया विकास, ओके। अब इसके बाद मैंने नंबर डाल दिया seven double three nine eight seven one zero nine zero, email I D डाल दी और यहाँ मैं डाल देता हूँ, मान लो मैंने डाल दिया कि मैं दिल्ली से परचेज कर रहा हूँ, ओके। तो वेरीफाई वाया ओ टी पी करेंगे, ओ टी पी से जब वेरीफाई कर लेंगे तो हमारे फ़ोन पे मैसेज आ जाएगा। देखिए अब मैसेज आ भी गया है, मैं आपको बता देता हूँ एक बार। तो जैसे ही हम इसको वेरीफाई करेंगे, ओटीपी आप डालोगे, वेरीफाई हो जाएगा, आप परचेज वाले पेज पे चले जाओगे। अ-, अभी हालांकि मैं परचेज वाले पेज पे जाऊंगा नहीं यार, अगर मैं वहां तक चला गया तो ये वाला कूपन खराब हो जाएगा आप लोगों के लिए, ठीक है। ओटीपी मेरे पास आ चुका है। तो अब देखिए इसके बारे में आपको बता दिया मैंने कि आपको दो सौ पंद्रह रुपये का पड़ेगा, क्या-क्या मिलेगा, कहाँ से मिलेगा, सारी चीज़ मैंने आपको कवर कर दी है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ फिर सुन लीजिएगा, एक चीज़ बहुत ही आराम से सुन लेना मेरे भाई, ये जो चालीस परसेंट का कोड मैं दे रहा हूँ ये मैं फर्स्ट सेवेंटी स्टूडेंट्स के लिए दे रहा हूँ, ठीक है। सत्तर छोड़िए, आपके लिए मैं पचहत्तर कर देता हूँ, इससे ज़्यादा देखिए बहुत मुश्किल हो पाएगा क्योंकि इसमें कॉस्ट नहीं निकल पाएगी, ये सिर्फ आपका ऑफर की वजह से दे रहा हूँ। तो आपके लिए पहले सेवेंटी फाइव स्टूडेंट्स के लिए आपको चालीस परसेंट का ऑफ है। अब मेरे पास काफ़ी रिक्वेस्ट आई थी कि सर कूपन एक्सपायर हो गया या कूपन इनवैलिड हो गया, कूपन हमारा लगता नहीं है। उस चीज़ को मैं ये भी जानता हूँ आप में से बहुत सारे शरारती तत्व ऐसे होते हैं जो जानबूझ के भी इसको ख़राब कर देंगे भाई कि हाँ महंगाई जाने दो ताकि बच्चे जो हैं हेट फैलाएं विकास सर को लेके, ठीक है। बहुत सारे लोग ऐसे बहुत होते हैं भाई, बहुत कराया जाता है ये चीज़ें, ठीक है। तो उस चीज़ के लिए मैं आपके लिए एक एडिशनल चीज़ और लेके आ गया हूँ। पहले 75 लोगों के लिए 40% का कूपन, जैसे ही ये कूपन एक्सपायर होगा, आपको लगे कि कूपन एक्सपायर हो रहा है, या फिर इसी के साथ साथ मैं साथ में आज शाम तक अपलोड करा दूंगा अगले 75 लोगों के लिए। देखिए इस बार 150 लोगों तक का दे रहा हूं मैं आपको, ठीक है। इस 75 लोगों के लिए आपको 40% का, उसके बाद नेक्स्ट जो 75 लोग होंगे, 75 लोग होंगे, उनके लिए भाई 30% का। और ये मेरे को इतनी भी उम्मीद है कि 150 तक तो कभी आप खरीद ही नहीं सकते, ठीक है। तो नहीं तो उसके आगे के भी मैं रख देता, नहीं जाते हो आप लोग, आप 75 भी नहीं खरीदोगे, फेल कर दोगे इसको, वो भी मुझे आइडिया है। लेकिन जो सच में डिजर्विंग है, जो मेरे ऊपर ट्रस्ट दिखाता है, उसके लिए मेरा फर्ज बनता है यार कि उसको मैं कम से कम में लेके आऊँ। एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको ये दे देता हूँ कि सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद इस, इसी कोर्स के अंदर, ये जो टेस्ट सीरीज है ना, इसी के अंदर मैं पूरी कोशिश करूंगा कि कोई एक्स्ट्रा पेमेंट आपका ना करवाऊं, और इसी पेमेंट के अंदर ही, इसी चीज के अंदर आपको सेक्शनल मॉक्स भी मैं लेके आऊं। सेक्शनल मॉक्स कैसे सर? सेक्शनल मॉक भाई इस तरीके से आपके कि आपको जो भी ई बुक के चैप्टर्स है ना, उनको हर चैप्टर में से चार-चार सेक्शंस में आपके चलें। फिर कह रहा हूं मैं कोई प्रॉमिस नहीं कर रहा हूं भाई सेक्शनल मॉक्स की, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा, उनके पीछे लग जाऊंगा कि नहीं दे दो बच्चों को, ये वाली चीजें भी बनाओ, लेकिन एक बार सिलेबस कंप्लीट हो जाए उसके बाद भाई। ओके, तो उम्मीद करता हूं आपके सारे डाउट्स मैंने यहाँ क्लियर कर लिए होंगे। टेस्ट सीरीज अगर आप भाई अपने उसमें चाहते हो कि नहीं मेरा मतलब प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी हो जाए, तो टेस्ट सीरीज आपको लगानी चाहिए। मेरी पर्सनल एडवाइस यही रहेगी आपके साथ। एक चीज लास्ट में फिर मैं वही कह देता हूँ, अगर आपको लग रहा है कि आपको लेनी चाहिए तो ही लेना भाई, अदरवाइज नहीं। खामा का फालतू का इधर उधर किसी ग्रुप में जाके या कमेंट सेक्शन में जाके कोई हेट फैलाने की जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि मैं फिर कह देता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैंने एक एक क्वेश्चन अपनी तरफ से डिजाइन किया भाई। 4 मॉक आपके प्रीवियस ईयर होंगे, बाकी के जो 6 मॉक होंगे मल्टीपल जितनी बुक्स आपकी मार्केट में घूम रही होंगी ना, उनमें से जो बेस्ट कंटेंट है आपका, आपका जो एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट होगा, उससे फॉर्मेट में, उसी फॉर्मेट में आपको चीजें मिलेंगी यहाँ, ठीक है। आपका मन करेगा तो आप ले लीजिएगा, नहीं मन करे तो मत लीजिएगा। उस चीज़ का मेरे को कोई भी गम नहीं और कोई भी अलग से खुशी नहीं होगी, ओके। और एक चीज़ छोटी सी डिस्कस कर लेता हूँ कि आप में से काफ़ी लोगों के ना डाउट्स आ जाते हैं फिर जैसे, तो एक चीज़ देख लो भाई, मैं दिन में ना एक टाइम शाम के टाइम या किसी टाइम सुबह हो जाता है, कभी दोपहर को हो जाता है, एक ही बार आपका व्हाट्सएप के ऊपर रिप्लाई कर पाता हूँ। तो आप थोड़ा सा वेट करिए, अगर आप मुझसे कोई डाउट पूछ रहे हैं ना, एक दिन का एटलीस्ट वेट तो करिए कि उस सेम डे में आपको रिप्लाई जरूर दूंगा मैं उस चीज़ का, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखेंगे कि इन्फॉर्मेशन आपको टेस्ट सीरीज से रिलेटेड देनी थी। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में ना देखिए, जैसे मैं आपको एक ये चीज़ दिखा देता हूँ, आप देखिए जैसे डिस्कशन ऑफ ई बुक वाली हमारी चीज़ आई थी, ठीक है।
हेलो एवरीवन.
अब इसके आप जैसे नीचे जाओगे ना तो यहाँ देखिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ, देखो जैसे यहाँ दिया हुआ है VMaths Mobile Application Link, आप इसको ओपन करके देखिए। आप इस लिंक को जैसे ही ओपन करोगे ना तो आपको सामने देखिए पूरा प्लेटफॉर्म बन के आ जाता है, VMaths नाम से आपकी एप्लीकेशन आ जाएगी। मैं ये चीज़ इसलिए बता रहा हूँ कि आप में से काफ़ी लोगों के ना ये मैसेज आते हैं, सर हम कैसे ऐप डाउनलोड करें, आपकी लिंक दे दो हमें। तो जो ये वीडियो अभी चल रही है ना, इसके भी डिस्क्रिप्शन में आपको ऐसे ही मिलेगा, एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा वो अलग। इसी के साथ साथ आपको देखिए यहाँ पे जैसे टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, व्हाट्सएप का डिस्कशन ग्रुप लिंक दिया हुआ है। अब देखो यहाँ पे जैसे दिया हुआ है कि आपको ई बुक खरीदनी है हिंदी मीडियम में, तो आप यहाँ से चले जाइए, इंग्लिश मीडियम में यहाँ से। अब ये दोनों लिंक देखो मैं यहाँ से हटा दूंगा भाई, क्योंकि ये चीज़ें हमारी अब कोर्स के अंदर ही आ गई हैं, ये सेम चीज़ें हमारी कोर्स के अंदर ही आ गई हैं, तो इसका कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है। वो चीज़ भी दिखा देता हूँ आपको कैसे आ गई हैं। अब मान लो कि आपकी ये वाली वीडियो है, लेटेस्ट वीडियो जो हमारी है, इसके डिस्क्रिप्शन में जाओ भाई आप, VMaths Mobile Application Link मिलेगा। आप हमेशा जो लेटेस्ट वीडियो हो ना उसका डिस्क्रिप्शन चेक किया करो भाई मेरा, जो जितनी सारी अपडेटेड चीज़ें होती हैं मैं उसके अंदर डालता हूँ। अब देखो यहाँ पे जैसे आपको मिल रहा है, ये रहा buy book e book for EMRS TGT, तो आप इसको जैसे ही ओपन करोगे तो आप ई बुक वाले पेज पे आ जाओगे। देखो अब आपका 122 में पड़ रही है इस टाइम पे, अब कूपन आपका है नहीं यहाँ पे कोई, तो आपने तो कूपन लगा लेते, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, उम्मीद करता हूँ अब एक एक चीज़ मैं आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर कर पाया हूँ यार। तो मन लगाकर पढ़ते रहिए भाई। एक महीने पहले आपको टेस्ट देना प्रोवाइड करना शुरू कर दिया है मैंने, ठीक है। पूरी उम्मीद मेरी यही रहेगी कि आपको एक एक चीज़ बिल्कुल ऐसी करा दूंगा यार आपके एग्जाम से पहले कि आपका सिलेक्शन नहीं रुकेगा। लेकिन आपको मुझसे प्रॉमिस करना पड़ेगा, यहाँ नीचे कमेंट करके भाई प्रॉमिस करो अपने भाई से, अपने भाई से प्रॉमिस करना है कि हम इस बार पक्का करेंगे और इस बार सिलेक्शन लेके रहेंगे। अगर आप हमारे लिए मेहनत कर रहे हो ना तो हम भी मेहनत करेंगे। और मैं बस ये चाहता हूँ आप मेरे लिए मेहनत मत करो, आप अपने लिए मेहनत करो, अपने परिवार के लिए मेहनत करो मेरे भाई, ठीक। तो ये सोच के देखो, काश ऐसा सोच के देखो, ये जो दिवाली वाला त्यौहार आया है, आपके पास नौकरी होती तो आप एक अलग ही लेवल पे दिवाली मना रहे होते भाई, एक अलग ही खुशी होती, आप में भी होती, आपके परिवार में भी होती। तो सेम चीज़ ये सोच लो कि दिसंबर में अगर EMRS का एग्जाम मेरा होगा, हाँ ये डेट भी बता देता हूँ, आपका मोस्ट प्रोबेबली एग्जाम जो है ना भाई दिसंबर में होने वाला है, ठीक है। तो अब ये एक चीज़ ये सोच लो कि नेक्स्ट जो होली आएगी ना, अब देखिए हमारे जैसे दो ही त्यौहार ज़्यादा अच्छे, मतलब जो आजकल त्यौहार के रूप में रह गए हैं, दीपावली और होली। तो ये अपने मन में बना लो कि नेक्स्ट होली से पहले मैं EMRS का एग्जाम क्लियर कर दूंगी या कर दूंगा, और उसके बाद फिर होली अच्छे से मनाएंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखेंगे इस वीडियो में भाई। अच्छे से खुश रहिए बस आप लोग, अपने आसपास में एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट रखिए। हालांकि प्रिपरेशन के दौरान देखिए बहुत सारे ख्याल आते हैं, नेगेटिव थॉट्स भी आते हैं, उनसे बचिए थोड़ा सा। और मैं एक चीज़ बस यही कहूँगा, ऐसे लोगों से दूर रहना है जो आपकी प्रिपरेशन में बाधा बन रहे होंगे। ऐसे लोगों से बिल्कुल दूर रहिए भाई। एक तो ऐसे लोगों से दूर रहिए जो आपको डेली बहुत टफ से टफ क्वेश्चन भेजे जा रहे हैं, ये वो लोग होते हैं जो आपको सिलेक्शन से दूर करते हैं भाई, ठीक है।
जो आपको डेली एक टफ से टफ क्वेश्चन भेजते हैं ना और आपकी, आपका मेंटल स्टेट गिरा देते हैं, अरे यार तेरी तो तैयारी नहीं है, क्वेश्चन तो ये होते हैं, ये लेवल के क्वेश्चन होते हैं। VIKAS DAHIYA Sir थोड़ी कोई क्वेश्चन करा रहे हैं, क्या कर रहे हो, ये क्वेश्चन कुछ होते ही नहीं है, क्वेश्चन तो ये होते हैं, ये ले ये करके देख एक बार, इतना ही आता है ना तो ये करके देख। उनको सिर्फ हाथ जोड़ के ये बोल दो भाई मुझे कुछ नहीं आता, अपनी प्रिपरेशन पे फोकस करो बस, और जो एग्जाम ओरिएंटेड चीजें पढ़ा रहा हूं ना वो पढ़ लो भाई, ठीक है, इससे ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा। जो आपको कभी भी कोई ज्यादा टफ क्वेश्चन मिले उसको बोलो भाई मुझे नहीं आता, चाहे आपको आता हो, अकेले बैठ के लगा लो, उसके सामने बस ये कह दो मुझे नहीं आता, वो आपको वो चीजें परेशान करना ही छोड़ देगा भाई। कम से कम आप उन चीजों के लिए अपना इजी चीजों को तो मत खराब करो ना यार। आपके पेपर में दो परसेंट तीन परसेंट क्वेश्चन होते हैं जो ज्यादा टफ होते हैं, उनके लिए बाकी चीजों को क्यों कर रहे हो भाई? ये चीज मैं आपको एडवाइस करना चाह रहा हूं बस, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे टेस्ट सीरीज से रिलेटेड। टेस्ट लगाते रहिए, अच्छे से करिए, सॉल्यूशन आपको मैं कराऊंगा जैसे सिलेबस पूरा होगा, बीस तारीख के आसपास हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद हर डे आपका मॉक टेस्ट का मैं सॉल्यूशन कराऊंगा भाई, ओके। आपको सारी चीजें मिलेंगी। हाँ एक चीज और भाई, आप में से काफी लोगों ने ना ये एग्जाम ओरिएंटेड वाली जो चीजें, मतलब केस स्टडी वाली जो क्वेश्चंस थे या एक्सपीरियंशियल पेडागोजी थी, इसके बारे में आप मुझे कह रहे थे। तो देखिए केस स्टडी आपका, मैं आपके ना एक दो किताबें हैं जैसे आर डी शर्मा वाली बुक है, उसमें भी केस स्टडी के क्वेश्चन जो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड केस स्टडी वो बता रहा हूँ भाई मैं आपको। जो आर डी शर्मा में केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है ना, वो आपके मैं कंप्लीट कराऊंगा भाई। सिलेबस पूरा होगा, मॉक टेस्ट के सॉल्यूशंस कराऊंगा, उसके बाद मतलब आपको हर चैप्टर की मैं केस स्टडी तीन चार तीन चार केस स्टडी लेके वो कराऊंगा। अब केस स्टडी आपकी सब्जेक्ट की भी करा दूंगा, बाकी उसके अलावा अगर आपकी पेडागोजी से केस स्टडी बनती है वो भी चीजें आपकी क्लियर करा दूंगा भाई। मैं एक दो बुक अभी मार्केट से ना मतलब सोच रहा हूँ लेके एक बार सारी चीजें देखता हूँ कि कहाँ पे कौन सी किताब में ज्यादा अच्छे से चीजें दी हुई हैं, वो सारी चीज मैं आपको पढ़ा दूंगा यहाँ पे। तो आप टेंशन मत लो, आपका भाई आपके साथ बैठा हुआ है, एक एक चीज आपके एग्जाम से पहले क्लियर करेगा। मैंने क्या बोला है, अस्सी नंबर का भाई मैंने आपका जिम्मा उठाया हुआ है, उसके बाद जो बाकी के चालीस हैं वो आपको करने पड़ेंगे। रीजनिंग आपको करनी पड़ेगी, कंप्यूटर आपको करना पड़ेगा, जीके आपको करनी पड़ेगी यार, ठीक है। अस्सी नंबर मैं जिम्मेदारी उठा रहा हूं आपकी कि आप मुझसे अच्छे से मन लगा के पढ़ लेते हो ना, और आप अगर ई बुक के सारे क्वेश्चन लगा लेते हो और आप टेस्ट सीरीज फॉलो कर लेते हो एक बार ब्लाइंडली, तो भाई आपके अस्सी में से मैं मतलब अगर आप अच्छे अच्छे कैंडिडेट हो तब कह रहा हूँ भाई, मैं मतलब ये लिख के दे सकता हूँ कि पचहत्तर प्लस आपके कहीं भी नहीं जाएंगे। वो सर बाकी पांच कहाँ गए? बाकी पांच तो भाई मेरे को बैठा दो, आप किसी भी जिसको आप मानते हो ना बहुत अच्छा टीचर, आप उसको बैठा दो, श्योरिटी तो उनकी भी नहीं होती यार, अस्सी बटे अस्सी लेके आ जाएंगे।
कुछ भी अनएक्सपेक्टेड हो सकता है, मिस्टेक्स हो सकती है, आपको नहीं दिखता। जब मैं इकट्ठे सौ क्वेश्चन करा रहा होता हूँ, मेरे से बीच में कुछ ना कुछ सिली मिस्टेक्स हो जाती है, मैं एडमिट करता हूँ भाई इस चीज़ को, क्योंकि साढ़े तीन घंटा एक होता है कि चीज़ों को खुद से सोल्व करना, एक होता है किसी को पढ़ाते हुए सोल्व कराना, इतना बोलते हुए, क्योंकि बोलना भी है, माइक का भी इशू ना हो, तो बहुत सारी चीज़ें होती है जो माइंड में चलती हैं, दिन भर की थकान होती है। तो कभी भी आप कंप्लीट हंड्रेड परसेंट पर रिलाई नहीं कर सकते कि आप मतलब कह के चले जाओ कि हाँ सौ परसेंट मैं स्कोर करूंगा। और अगर आप में से कोई है तो आप मेरे सामने आओ भाई, मैं बताता हूँ, फिर सौ परसेंट करके दिखाओ, एक आपको ऐसे क्वेश्चन दे देता हूँ, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन थोड़ा लंबा हो गया है, तो यही आपको टेस्ट सीरीज के बारे में इन्फॉर्मेशन देनी थी। बाकी आप सभी को भाई हैप्पी धनतेरस, कूपन आपके लिए धनतेरस फोर जीरो आई गया फोर्टी परसेंट वाला, और हैप्पी दीपावली आपको एडवांस में। आज आपको इस वीडियो के बाद शाम तक आपको मैट्रिक्स की नेक्स्ट वीडियो भी मिल जाएगी। अभी मैं बैठ के रिकॉर्ड करूँगा। कल थोड़ा सा मेरे को फीवरिश फील हो रहा था तो इस वजह से मैंने आपकी वीडियो नहीं बनाई, मैट्रिक्स वाली वीडियो इस वजह से नहीं आ पाई। थोड़ा सा दिल्ली में ना आजकल पॉल्यूशन भी बहुत ज़्यादा हो गया है, तो थोड़ा अनकंफर्टेबल सा फील हो रहा था, इस वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाया आपकी, ठीक है। तो आपको मैट्रिक्स की वीडियो आज शाम तक मिल जाएगी, आप टेंशन मत लीजिए, सिलेबस आपका पूरा अच्छे से कराया जाएगा। Okay, so all the very best and thank you. ध्यान रखिए भाई अपना आप लोग, ठीक है।